Hello friends, welcome back to my channel. मैं Sneha. आज मैं आपको एक चीज़ दिखाने वाली हूँ अपने गार्डन में। बहुत ही ब्यूटीफुल सा है, बहुत ही मतलब एकदम दिल को सुकून देने वाला है और बहुत ही खुशी होती है जब हम इस तरह से अपने प्लांट को देखते हैं तो। तो चलिए आपको मैं आज अपने जो हाइब्रिड सीडलिंग की अपडेट है उसको दिखाती हूँ। एट मंथ के प्लांट हो चुके हैं वो, eight nine month about plant हो चुके हैं और उनमें फ्लावरिंग भी कुछ प्लांट में स्टार्ट हो गई है। तो चलिए पहले आपको सीडलिंग दिखाती हूँ। कुछ सिक्स मंथ की है, कुछ एट मंथ की है। तो वीडियो पूरी अंत तक ज़रूर देखिएगा, अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर भी कीजिएगा। मेरे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और प्लीज़ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आपको दिखा दूँ मैं प्लांट, सबसे पहले प्लांट की कंडीशन देखिए, ये एट नाइन मंथ के प्लांट है। मैंने इनको फरवरी में रिपोर्टिंग की थी, लगभग जनवरी में मैंने इनको ग्रो किया था और फरवरी में पंद्रह फरवरी के बाद मैंने इनको रिपोर्ट किया था। पंद्रह फरवरी मार्च में रिपोर्ट किया था, मार्च में रिपोर्ट किया था। तो देखिए इनका जो कोडेक्स है वो भी काफ़ी ज़्यादा बिग हो चुका है, काफ़ी अच्छी। ये मेरी हाइब्रिड सीडलिंग है, आपको दिखा दूँ कौन सा प्लांट है, मैं दिखाऊंगी अभी कौन से प्लांट की सीडलिंग मैंने की थी। और एक ही सीड पॉट बना था, उससे मैंने लगभग एक नहीं दो सीड पॉट बने थे। तो ये देखिए इसका प्लांट कितना सुंदर है, एकदम अरेबिकम की शेप में ये प्लांट है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत प्लांट है, बहुत ही खूबसूरत से। कुछ प्लांट मैंने सेल भी कर दिए थे <laughs> अपने फ्रेंड लोगों की जिद पे, क्योंकि मैं इनको वैसे तो सेल नहीं करना चाहती थी, लेकिन उन्होंने बहुत रिक्वेस्ट किया था तो फिर मैंने वो प्लांट दे दिए थे। तो लेकिन उसके बाद फिर मैंने मना कर दिया था कि मैं अपनी हाइब्रिड सीडलिंग अभी किसी को नहीं दूंगी जब तक मैं इनके कलर नहीं देख लेती हूँ, कहीं पर भी सेल नहीं करूँगी। तो इसलिए मैंने उनको किसी को भी सेल नहीं किया। फिर तो मेरे पास लगभग दस से पंद्रह प्लांट होंगे ये। तो चलिए मैं आपको सबकी अपडेट दिखाती हूँ। फर्स्ट प्लांट ये है, फिर इसके बाद ये, इसकी भी देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ है। बाकी तो कुछ मैंने इतनी ज़्यादा ब्रांचेस थे उसमें आठ आठ सात आठ नौ नौ ब्रांच तक थी कुछ प्लांट में, जो मतलब उन्होंने लिए थे मुझसे प्लांट। और मेरे पास तो जो हैं उनमें बहुत ज़्यादा ब्रांचेस तो नहीं है, लेकिन जो शेप है ना बहुत अच्छा है फिर भी से। तो ये देखिए सबका शेप आप अरेबिकम के ही शेप में देखेंगे, बहुत ज़्यादा सुंदर है ये। और इसमें भी बर्ड्स देखिए बनने लगी है, ये देखिए बर्ड्स बन गई है इसमें। ये छः इंच के पॉट में लगा हुआ है, छः इंच के पॉट में सारे ही लगे हुए हैं। और ये देखिए इसकी मिट्टी थोड़ी सी ड्राई थी तो कुछ पत्तियाँ येलो हो गई हैं इसमें। अभी इसमें भी देखिए बर्ड्स बन गई है, तो इसमें भी बन गई है। जबकि मैंने कुछ खास इनमें कोई फर्टिलाइज़र ऐसा इतना ज़्यादा कुछ दिया नहीं था, बस अभी मैंने बीच में एक बार इनकी रिपोर्टिंग की थी क्योंकि छोटे पॉट में लगे थे। और पा, पाँच सीडलिंग मैंने बचा के रखी थी किसी को देने के लिए, फिर मैं उनके पास तक नहीं पहुंचा पाई, तो फिर मैंने क्या किया बाद में फिर उनको भी ग्रो कर दिया। तो ये देखिए एक दो ये बुशी नहीं हुई मेरे प्लांट, जो मैंने बाद में ग्रो किए ना, वो ऐसे सीधे सीधे लंबे लंबे से रह गए। ये देखिए पाँच पाँच सीडलिंग जो थी वो सिर्फ सिंगल सिंगल स्टेम है। बाकी जो उससे पहले मैंने ग्रो किए थे बहुत अच्छे ग्रो किए थे। अब चलिए मैं आपको फ्लावर दिखाती हूँ इनके। उसके बाद देखिए तीन प्लांट यहाँ पर है, इसमें भी बर्ड्स बन गई है। ये देखिए अभी पता नहीं इसमें सिंगल आएगा कि डबल ट्रिपल आएगा, मुझे नहीं पता है। जब तक फूल खिल नहीं जाता तब तक हमको नहीं मालूम होता है कि कौन सा फ्लावर आने वाला है। वैसे इस साल सभी मुझे लगता है फूल दे के ही जाएंगे। अब आपको फूल दिखा देती हूँ कौन से प्लांट की मैंने ग्राफ्टिंग की थी, सॉरी सीड ग्रो किए थे। तो ये देखिए रेड कलर का जो डार्क है हमारे पास, dark red colour triple layer का, इसके सीड से मैंने वो प्लांट ग्रो किए थे। तो आपको ये फर्स्ट टाइम खिला है, आज पहली बार खिला है। और सबसे शुरू में जो खिला था ना, ये वाला खिला था सबसे फर्स्ट में। इसमें सेकंड लेयर है, लेकिन थोड़ा सा कलर लाइट है, पिंक कलर में है, लाइट कलर है, थोड़ा सा लाइट है। देखिए टूट भी गया। अभी भी देखिए कलियां आ रही है, नई नई ग्रोथ भी इनमें हो रही है। इसमें ऊपर से दो ब्रांच है, नीचे से चार ब्रांच और निकल रही हैं। फिर उसके बाद तीन चार मतलब एक हफ्ते दस दिन बाद ये वाला फ्लावर खिला। इसमें ट्रिपल लेयर है, ये देखिए इसमें ट्रिपल लेयर है। इसका प्लांट देखिए कितना ज़्यादा खूबसूरत है, नीचे से दिखाऊं पूरा प्लांट तो ये देखिए बहुत सुंदर है। तो ये देखिए इसमें, और इसमें अभी रिपोर्टिंग के बाद नई नई ग्रोथ अच्छी निकल करके आ रही है। मैंने ये बड़े पॉट में जब शिफ्ट किए हैं इनको सिक्स इंच के पॉट से, उसके बाद एक प्लांट ये देखिए, अभी इसमें कलियां नहीं बनी हैं, लेकिन ये कुछ ही दिनों में कलियां भी इसमें आएंगी। तो एक प्लांट ये है। उसके बाद जो आज खिला है, आज तो बिल्कुल मन ही खुश हो गया। एकदम डार्क कलर है इसका, देखिए एकदम डार्क पिंक कलर है, मतलब रेड से ये इसका मदर प्लांट है और ये इसके सीड से ग्रो हुआ प्लांट है। देखिए लेयर इसकी देखिए कितनी ज़्यादा सुंदर है, पेटल्स, और कितनी ढेर सारी कलियां हैं। ये इसका कोडेक्स भी बहुत अच्छा है। और नीचे से चार ब्रांच हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये आठ, आठ ब्रांच है इसमें। ऊपर एक सिंगल लंबी ब्रांच है, बाकी सब छोटे छोटे हैं अभी। तो मैंने इसीलिए इनको सेल नहीं किया था क्योंकि मुझे पता था हाइब्रिड सीड में क्वालिटी होती है कि उसमें मतलब ज़रूरी नहीं होता कि कौन सा कलर या कौन सा प्लांट निकले, कौन सा फ्लावर निकलेगा। ऐसा ज़रूरी हम नहीं कह सकते कि हमने ट्रिपल लेयर का ग्रो किया है तो ट्रिपल लेयर ही उसमें निकलेगा। उसमें सिंगल देसी वाला भी निकल सकता है, आपका और भी कलर जैसे मिक्स एंड मैच होके पॉलिनेट हो करके और दूसरा कलर भी निकल जैसे येलो और रेड का कॉम्बिनेशन ऐसा बन के भी निकल सकता है, या फिर कोई सा भी कलर निकल जाता है। तो हम जब तक देख नहीं लेते उसके फ्लावर को तब तक हम उस पर कुछ कोई भी कमेंट नहीं कर सकते कि उसमें कौन सा फ्लावर आएगा, कौन से कलर का आएगा और कौन कितने पेटल्स का आएगा। तो देखिए मेरे अभी तीन प्लांट मेरे खिले हैं और मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी हुई है इनको कि ये सारे मतलब हाइब्रिड निकल करके आए हैं बिना ग्राफ्ट किए हुए। देखिए कहीं से कोई ग्राफ्टिंग नहीं है, ये सीड ग्रोन प्लांट है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत। तो इनकी ब्रांच ले लेकर के जब मैं ग्राफ्ट करूँगी तो मेरे पास और भी प्लांट तैयार होंगे। और जब ग्राफ्ट कर लूँगी तो बाद में फिर इन प्लांट को मैं कुछ को सेल भी कर दूँगी, लेकिन इनका प्राइस बाकी के प्लांट से अलग रहेगा। जब मैं इनको सेल करूँगी तो उसकी प्राइजिंग भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो वो चीज़ें आप लोग देखिएगा फिर। अभी तो फ़िलहाल मैं अपने किसी भी प्लांट को सेल नहीं करने वाली हूँ, जब तक इनके अच्छे सारे कलर निकल करके नहीं आ जाते और मैं देखती नहीं हूँ, इनकी ब्रांच से मैं और प्लांट नहीं तैयार कर लेती हूँ तब तक के। तो ये थी आज के हमारे हाइब्रिड सीडलिंग की अपडेट, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। तो बस फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।